नमस्कार दोस्तों, जै माता दी, स्वागित थे आप सभी खा हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तों भगवान शनीदेव के आशिरवाद से कल सुबह साड़े आठ बजे से अचानक चमक उठेगा इस राशी का भाग्य मिलेंगी अनेक प्रकार की बड़ी बड़ी खुश खबरियां जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव अब बारा राशियों में से कुछ राशी वालों पर बहुत अधिक प्रसन हो गए हैं जिससे अब इन राशी वालों के जीवन के सभी दुख दर्द और कश्ट मिटने वाले हैं और इन राशी वालों को मिलने वाली हैं भगवान शनीदेव के आशिरवाद से खुशियां ही खुशियां जिससे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा और भागशाली राशियां ये कौन कौन सी है जिनका भागय भगवान शनीदेव के आशिरवाद से कल सुबह साड़े आड़ बजे से चमकने वाला है इन राशी वालों को मिलने वाली है बहुत बड़ी खुश खबरी इस वीडियो में आपको उन खुश नसीब और भागशाली राशियों के बारे में हम बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्यूंकि ये वीडियो इन राशी वालों के पहले बहुती महत्वण रहने वाला है दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले भगवान शनीदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें कमेंट बॉक्स में जैशनीदेव जरूर लिखें जिससे भगवान शनीदेव का आशिरवात आपको सीधी प् नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें जिसे समय समय पर इसी प्रकार की महत्वण ज्यानवर्दक जानकारी आप लोग तक पहुंच सकें और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें तो बात करते हैं उन खुश नकने वाला है और इन राशी वालों को मिलने वाली है अब अपने जीवन में अपार खुशियां ही खुशियां चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हम सभी लोग इस बात से अच्छी तरह से अफगत हैं कि हमारे जीवन में जो भी बदलाव होते हैं उसका समंध ग्रहों की च कोशिश करते हैं और इस दुनिया में हर व्यक्ति को अपने भविश्य को जानने की उत्सुपता रहती है मनिश्य की जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है इनकी चाल से सीधा हमारे सामने जीवन पर असर पड़ता है वही यदि बात करें शनीदेव की तो भगवान शनीदेव सूर्य के पुत्र है और इनकी माता का नाम छाया है हम सभी जानते हैं कि शनीदेव को सभी देवताओं में सबसे अधिक क्रूर सुभाव का माना गया है लेकिन इस बात का मतलब ये तो नहीं है कि शनीदेव किसी पर भी बिना सोचे समझे कुपित ह जाएं या फिर उसे दंडित करने लगे शनीदेव किसी को भी बिना उसकी किसी गलती या पाप के बिना दंडित नहीं करते यही कारण है कि उन्हें जगत के नायदीश के नाम से जाना जाता है जिस व्यक्ति पर भगवान शनीदेव की कृपा होती है उसकी जीवन में सब कुछ अच्छा ही होता है वैसे तो शनीदेव का नाम सुनते ही सब कांपने लगते हैं लेकिन इनकी एक खासियत ये है कि अगर किसी शक्स के उपर महरबान हो जाएं तो उनकी किस्मत बदलने में जरा भी देर नहीं लगती शनीदेव का प्रकोब जितना जादा पड़ता है उससे जादा लोगों को वो खुशियां देते हैं जी हां आप सभी लोग शनीदेव को सिर्फ प्रकोब बरसाने वाले ही समझते होंगे लेकिन इनकी महीमा को कोई नहीं समझ पाया है आपको बत बिर्बान होते हैं इसी क्रांद में अब भगवान शनीदेव बारा राश्यों मेंसे कुछ राशी वालों पर बहुत अदिक प्रसन हो गए हैं यूं समझ लीजे कि भगवान शनीदेव ने अब इन राशी वालों की पुकार सुन ली है जिसकी वज़े से अब इन राशी वालों के जीवन का सबसे अच्छा समय शुरू होने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान शनी देव के आशिरवाद से अब इन राशी वालों के जीवन में होने वाली है खुशियां ही खुशियां, यूँ कहें कि भगवान शरीदेव के आशिर्वात से अब इन राशी वालों की किस्मत चमकने वाली है दोस्तों फिर देर किस बात की, तो आईए जान लेते हैं वे भागशाली राशियां कौन कौन सी है जिन पर भगवान शनी देव की क्रेपा होने वाली है और इन राशी वालों के जीवन में आने वाली है अब खुशिया ही खुशिया जी हाँ दोस्तों जिन खुशनसीब भागिशाली राशियों के बारे में हम बात कर रहे हैं उन खुशनसीब और भागिशाली राशियों में से जो पहली राशी है वो राशी है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दें कि आपके उपर भवन शनी देव की अपार क्रिपाजिष्टी बनी रहेगी जिसे इन्हें धनलाब प्राप्त होने की संभावना है आपको बता दें इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में व्रिधी होगी जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरकी मिलेगी जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाते हैं या पढ़ाई करना चाते हैं उन लोगों को विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है साथ ही साथ इस राशी के लोगों की आय में वृदि होगी जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में जादा मुनाफ़ा होने की संभावना बनी हुई है आप अपनी सभी कार्य को सफलता पूर्वक पूरा करेंगे भगवान चनी देव की विशेश क्रिपा मकर राशी वालों आपके उपर बन रही है जिससे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपनी जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशिया ही खुशिया अब आपका जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों अगली राशी है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दे भगवान चनी देव की क्रिपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आने वाला है जी हाँ दोस्तों भगवान चनी देव आपके उपर बेहत प्रसन है आपके मान सम्मान और प् वाले हैं उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपनी जीवन में आगे बढ़ेंगे आपको बता दे आपके रुके वे कारे अफ समय पर पूरे होने लगेंगे आपको बता दे जो भी कारे अप शुरू करना चाहते थे उस कारे में आपको皆さん प्राप्त होगी जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव के आशिरवाद से मेश राशी वालों आपके आय के साधनों में व्रिधी होगी भगवान शनीदेव के आशिरवाद से आपको धनलाब प्राप्ती के नए अवसर प्राप्त होंगे आपके घर परिवार में कुष्णुमा माहोल रहेगा साथी साथ आपके कारोबार में व्रिदी होगी सामाजिक शेत्रों में सफलता प्राप्त होगी अचानक से धनलाब प्राप्ती की आपके लिए संभावना बन रही है साथी साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदनी को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो वो योजना आपकी अविश्य ही सफल होगी भगवान शनीदेव की विशेश कृपा मेश राशी वालों आपके उपर बन रही है समय अब आपके पक्ष में है समय का आप भरपूर लाब उठाएं समय को अपने हाथ से जाने ना दे जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है विशब राशी विशब राशी वालों को बता दे भगवान शनीदेव के आशिरवात से आपको बहुत जल्द कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं दोस्तों आपके द्वारा की गई महिन मेहनत का अब आपको फाइदा प्राप्त होगा आपको बता दे भगवान शनीदेव की क्रेपा से आपकी आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी आपके रुके हुई कार्य अब सफलता पूर्वग बनेंगे दोस्तों के साथ मेल जूल बड़ेगा साथी साथ इस राशी के लोगों को अनिक प्रकार के लाब धनलाब और बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है मेश राशी वालों आपको अपनी जीवन साथी और परिवार का पूरा सयोग प्राप्त होगा आपकी मदुरवानी की वज़से आपके सभी कार्य पूरे होंगे भगवान शनीदेव जी की विशेश क्रिपा आपके उपर बनी हुई है जिसकी वज़से आपकी धन सम्मंद जो भी परेशानिया है वे सभी परेशानिया दूर होंगी और साती साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सफलता पूर्वक पूरे होंगे आपको बता दे भगवान शनी देव के विशेश कृपा आप मेश राशी वालों आपके उपर बन रही है आप दिन दुगनी और राज चौगनी तरक्की करेंगे और आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे आप अपनी सफलताओं की अब जंडे गारेंगे जिसे दुनिया आपका जलवा देखेगी कहना गलत नहीं होगा भगवान शनीदेव के आशिर्वास से अब आपके लिए समय बहुती अच्छा साबित होने वाला है जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो है कन्या राशी दोस्तों कन्या राशी वालों को बता दे भगवान शनी देव की विशेश प्रिपा आपके उपर बनी हुई है कन्या राशी वालों आपको बता दे ना केवल आपको धन लाब होगा बलकि आपके व् खुब व्रिधी भी होगी इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदवनुती के साथ-साथ वेतन व्रिधी के पूरे योग हैं साथ-साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका ये सपना पूरा होने के योग बन रहे हैं बगवान शनी देव की विशेज क्रिपा कन्याराशी वालों आपके उपर बन रही है, साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफ़ा होगा, धनलाव प्राप्ति के अनेकों अवसर कन्याराशी वालों अब आपको मिलने वाले हैं, साथी स आपके सभी कार्य सफलता पूर्वक पूरे हो जाएंगे साथी सा जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो वे योजना भी इनकी अविश्यी सफल होगी भगवान शनीदेव के आपके उपर कृपा दृष्टी बनी हुई है आपकी समस्त मनों और अपने जीवन में अनेक प्रकार के लब धनलाब और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्टी होने वाली जिसे कर्या राशी वालों आपका जीवन होने वाला है आपको बता दे आपको ना केवल मान समान मिलेगा बलकी समाज द्वारा आपको काफी तारीफ भी की जाएगी इसके अलावा आप अपने जीवन में ऐसे नए अवसर पाएंगे जिसे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा जी हाँ दोस्तों भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर बन रही है इसके साथी आपको काफी धनलाब भी होगा जब एक तरफ परिवार में खुश्यों का माहुल बना रहेगा वहीं दूसरी तरफ व्यापार में व्रिधी होगी सिंग राशी वालो अब आपको चारों तरफ से लाव ही लाव मिलने वाला है भगवान शनीदेव की क्रिपा आपके उपर बन रही है साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदवनुती के साथ-साथ वेतन विधी के पूरे योग बन रहे हैं आपको ब इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहोल रहेगा जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी जी हाँ दोस्तों आपको बता दे भगवान शनी देव के आशिरवाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में हैं जी हां दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है धनुराशी धनुराशी वालों को बता दे भगवान शनी देव की क्रिपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं दोस्तों आपको बता दे आपकी मेनत का आपको फल मिलने वाला है आपको बता दे जो आपने मेनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा जिससे आपकी खुश्यों का ठिकाना नहीं रहेगा आपको बता दे आपके रुके हुए कारे भगवान शनी देव क आशीरवात से अब समय पर पूरे होंगे आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा आपको बता दे कि आप लोगों के उपर भगवान शनीदेव की असीम क्रिपा बनी हुई है और भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपकी धन समंदित सभी परिशानिया मुश्किले अब दूर हो जाएंगे और आपको धन प्राप्ती के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे धन में खोब व्रिदी होगी और अनेक प्रका के लाब धन लाब और बड़ी-बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है आपको बता दे जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोनती के साथ साथ वेतन वेतन व्रिदी के भी योग बन रहे हैं आपको बता दे भगान शनी देव की खरिपां से धनू राशिवालों को बता दे भगवान शनीदेव की क्रेपा से आपके जीवन में अब खुश्यों का बंडार आने वाला है जी हां दोस्तों भगवान शनीदेव आपके उपर बहlyAT प्रसंद है आपके जीवन में आपको बहुत बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है जिसे आपका जीवन बदल जाएगा जिया दोस्तों आपको बता दे कुम्ब राशी वालों आपने जो भी मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है साथी साथ जो भी आपके उकेवे कार्य हैं वे कार्य अब सफलता पूरक पूर्ण होंगे और साथी साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाब मिलेगा उनका व्यापार दिन दुगना रा चोगना तरकी करेगा उनको हर तरफ से अब लाब ही लाब मिलेगा कुम्ब राशी वालों अब आपके जीवन में चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां आने वाली है भगवान शनीदेव आपके उपर बेहद प्रसन है साथी साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतन हुरी के योग बन रहे हैं साथी साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मंचा ही नौकरी भी मिलेगी साथी साथ आपको बताने यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वो पैसा भी आपको जल्दी ही वापस मिलेगा आपके व्यापार में जो भी रुकावटे आ रही है वे रुकावटे खतम होगी और आपके जीवन में अब खुशिया ही खुशिया होगी कुम्ब राशी वालों आप अपनी जीवन में एक नई खुशी का एसास करेंगे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके उपर कुम्ब राशी वालों बन रही है समय आपके लिए पूनता पक्ष में है इस समय का भरपूर लाब उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दे जी हाँ दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है वो है मिथुम राशी मिथुम राशी वालों आपको बता दे भगवान शनीदेव की विशेश क्रिपा आपके उपर बन रही है आपको आने वाली समय में अब आय और नौकरी में पदोनती मिलेगी व्यापार में अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक सिती मजबूत होगी सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे परिवार में शांतीव आनंद का बातावरन रहेगा आपको कोई बड़ी खुशकबरी में सकती है भगवान शनीदेव की क्रिपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे व्य मितुन राशी वालों आपके जीवन में अपार खुश्यों की प्राप्ति होने वाली है जिससे आपके जीवन में होगी खुशियां ही खुशियां साथी सा जो लोग नया बाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो यह योजना आपकी अभिशे सफल हो संतान प्राप्ति का भी सुख मिथुन राशी वालों अब आपको मिलने वाला है जिसे घर परिवार में होंगी खुशियां ही खुशियां ये कहना गलत नहीं होगा मिथुन राशी वालों भगवान चनिदेव के आशिरवात से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में र भगवान चनिदेव के आशिरवात से अब अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है इन राशी वालों के जीवन में होगी अब खुशियां ही खुशियां भगवान चनिदेव के आशिरवात से इन राशी वालों को अपने जीवन में अनेकों प्रका के लाब धनलाब और बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ती होने वाली है जिसे इन राशी वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों भगवान शनीदेव का अशिर्वात आप सभी को प्राप्त हो आपसे अनुरोध है आप कमेंट बॉक्स में सची दिल से जै शनीदेव जरूर लिखे और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें करें बवालों का दोनीदेव जरूर साथे जरूर से जरूर है जरूरूर रववारो है